अब चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके साथ कोई भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग शेयर करने वाला नहीं हूँ। मेरे सामने स्क्रीन रिकॉर्ड खुला हुआ है बाइनांस का। अगर मैं बात करूँ बी टी सी को लेके, मार्केट को लेके क्या कुछ, बट मैं वो चीज़ें आपको दिखाने वाला हूँ नहीं। मुझे पर्सनली क्या लग रहा है Shiba Inu को लेके, मेरा क्या यहाँ पर आ, मतलब आने वाले दिनों का स्ट्रैटेजीज है Shiba Inu को लेके, मैं क्या प्लानिंग्स कर रहा हूँ। और सिर्फ और सिर्फ Shiba Inu को लेके नहीं, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ Shiba Inu, babydoge coin, bitgert Bryce coin, classic Luna coin और आ, कुछ कॉइन्स है एंड कुछ कुछ new and old coins like Pepe and इस तरीके से काफी सारे कॉइन्स है। मीम प्रोजेक्ट की अगर मैं बा, बात करूंगा ज्यादातर तो मीम प्रोजेक्ट एंड कुछ अच्छे खासे तगड़े प्रोजेक्ट। तो आ, वीडियो की शुरुआत सबसे पहले हम कर लेते हैं यहाँ पर आ, Shiba Inu से। मेरा क्या मानना है Shiba Inu को लेके, क्या कुछ चल रहा है मार्केट में Shiba Inu का एंड क्या कुछ फ्यूचर हो सकता है, मैं कितने का एक्सपेक्टेशन रखा हुआ हूं कि Shiba Inu से क्या कुछ होगा। अब देखिए, मैंने काफी सारे वीडियो यहाँ पर Shiba Inu पे बना लिया है एंड हर बार मैंने कहीं ना कहीं एक चीजें आपको बताने की कोशिश की कि इसका जो सप्लाई है, इसका जो मार्केट कैप है, इसका जो प्राइस है एंड इसमें जो कुछ चल रहा है मूवमेंट, इसमें कितना ग्रोथ देखने मिल सकता है। अब सिंपल चीजें यही है कि भाई देखिए, बहुत सारे यूट्यूबर से कि एक रुपये बताएंगे, बहुत सारे यूट्यूबर से दस रुपये बताएंगे, कोई यहाँ पर दो रुपये, कोई तीन रुपये, कोई चार रुपये भी बताता है भाई, अपने अपने अकॉर्डिंग बताते हैं, बट कोई भी ठोस रीजन नहीं देता। भाई अगर आ, आपके सामने स्क्रीन पे आके Shiba Inu एक रुपये जाएगा या फिर चार रुपये जाएगा कोई बोलता है, वीडियो की एंडिंग उसका आप देखो, कभी भी आपको नहीं बोलेगा कि इस वजह से जाएगा। अब ये चीजें कोई भी समझाने वाला नहीं है एंड ये चीजें कहीं ना कहीं ज्यादातर यूट्यूबर समझाते नहीं है। भाई एक रुपये चला जाएगा, दस रुपये चला जाएगा, बीस रुपये चला जाएगा, जाएगा कैसे भाई, ये चीज अभी तो आप तो समझो। यहाँ पर सबसे पहले जब मैं बात कर रहा हूँ Shiba Inu की, तो भाई कैसे जाएगा उस चीज को समझाओ तब नाम समझेंगे। अब कुछ लोग यहाँ पर तर्क एंड वितर्क से यहाँ पर मैं बात करूंगा, ये बोलेंगे भाई कि Shiba Inu ने लास्ट टाइम इतना रिटर्न दिया था, आगे इतना देगा। कुछ लोग बोलेंगे नहीं भाई Shiba Inu का इतना बड़ा कम्युनिटी है, इतने इन्वेस्टर है तो भाई आगे देगा। कुछ लोग सबसे आ, मतलब ईजीएस्ट आंसर आपको यहाँ पर देने के लिए मिलेंगे कि भाई क्रिप्टो मार्केट है, कुछ भी हो सकता है, कभी भी हो सकता है। तो ये अगर मैं बात करूं जो कुछ भी हो सकता है, कभी भी हो सकता है, this is very true, but उसके ऊपर भी कुछ कंडीशन हमें चाहिए होता है कि क्या होगा एंड कैसे होगा। देखिए किसी भी चीज का हम ये नहीं कह सकते कि नहीं होगा या फिर ये चीज नहीं कह सकते कि वो चीज होगा, बट कैसे, क्यों एंड क्या, ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल Shiba Inu, मेरा जो प्राइस टारगेट है Shiba Inu को लेके, सबसे पहले ये मैं कहता हूं कि मेरा सबसे पहला प्राइस टारगेट है Shiba Inu को लेके, आज अगर मैं बाइंग बना रहा हूं ना Shiba Inu पे, यानी कि आज अगर मैं यहाँ पर Shiba Inu पे एक हजार डाल रहा हूं, अब मैं एक हजार तो नहीं डालूंगा, मैं डालने से यहाँ पर देखिए एक हजार से मुझे ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं है। अगर मैं आज के टाइम पे Shiba Inu पे एक हजार डालता हूँ, सबसे पहला मेरा एक्सपेक्टेशन है कि Shiba Inu टेन एक्स का रिटर्न मुझे दे दे यहाँ पर। एंड टेन एक्स का रिटर्न अगर Shiba Inu देता है, that means कि अभी जो Shiba Inu का करंट प्राइस चल रहा है अपना ऑल टाइम हाई को टच करेगा एंड ऑल टाइम हाई को टच करेगा तो मार्केट कैप भी लगभग forty five forty six billion dollar का चाहिए होगा। अब टेन एक्स की अगर Shiba Inu की मैं रिटर्न की मानता हूं तो भाई मेरा इन्वेस्टमेंट भी कम से कम यहाँ पर दस हजार का मैं रखने वाला हूं, तब जाके मैं Shiba Inu पर टेन एक्स लगाऊंगा तो जो मेरा दस हजार है वो टेन एक्स होके एक लाख बनेगा। उससे ज्यादा करंट टाइम में अगर हम सबसे पहली जो मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, जो मेरा टारगेट है उससे ज्यादा की मैं उम्मीद नहीं कर रहा हूँ। क्यों नहीं कर रहा हूँ तो उसके पीछे भी कुछ रीजन है। अब ये रीजन क्या है तो भाई देखिए, बर्निंग की सबसे पहले बात कर लेते हैं। देखिए Shiba Inu पे बर्निंग के नाम पे जीरो हो रहा है। अब कैसे जीरो होता है भाई, देखिए कोई ना कोई आपको बताएगा कि चार सौ दस ट्रिलियन Shiba Inu को बंद कर दिया था, वो भाई वितालिक के पास था, उसने डेड डॉलर पे भेज दिया, वो खत्म, उसके बाद कहानी खत्म। बर्निंग को लेके कभी कभी आपको इतना छोटा अमाउंट का बर्निंग दिख रहा है जहां पर कि पांच सौ नब्बे ट्रिलियन यानी कि लगभग पांच सौ नब्बे ट्रिलियन Shiba Inu को बर्निंग होना it's impossible near future. अब यहाँ पर बात चल रही है Shiba Inu की। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि Shiba Inu का जो ब्लॉकचेन आ गया, Shiba Inu का यहाँ पर आ, नेम सर्विस आ गया, Shiba Inu का रेस्टोरेंट्स ओपन हो रहा है, अब ब्लॉकचेन आ गया तो भाई बहुत सारे ब्लॉकचेन प्रोजेक्ट हैं जो कि काफी तगड़ा बूम किए हैं। अब इसका क्या होगा, कैसे होगा, तो भाई देखिए सिंपल बात है, ब्लॉकचेन आ गया नो डाउट, बट कंपटीशन भी आपको देखना पड़ेगा कि Shiba Inu का ब्लॉकचेन को उससे पहले जो कंप्यूटर है वो लोग कहाँ पहुंचे, कब लॉन्च हुए थे, किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च हुए थे एंड उनका आज प्राइस पॉइंट क्या है। उसका प्राइस पॉइंट अगर आप देख लोगे तो आपको ये चीजें भी पता चलेगा कि नहीं, सपोज हम मैटिक की बात करेंगे, सपोज हम यहाँ पर बात करेंगे दूसरे ए आर वी टोकन की, तो उनका सप्लाई देखिए, उनके पीछे का डेवलपमेंट टीम देखिए, उसके कितना प्रोडक्ट बिल्ड हो रहा है एंड पिछले आ, मतलब जिस दिन से लॉन्च हुए उस टाइम से अभी तक उनमें क्या क्या डेवलपमेंट है, ये सब चीजें देखिए, तब आपको पता चलेगा कि नहीं Shiba Inu का सिर्फ सिर्फ ब्लॉकचेन से काम नहीं बनेगा। अब Shiba Inu का ब्लॉकचेन पे एक ही उम्मीद यहाँ पर लगाया जा रहा है कि भाई Shiba Inu का ब्लॉकचेन से यहाँ पर बर्निंग होगी, मतलब पैसा आएगा और बर्निंग करेंगे। भाई आपको ये इतना भी समझना चाहिए कि Shiba Inu का ब्लॉकचेन पे कितना ट्रांजेक्शन हो रहा है, कितना फीस जनरेट होने से कितना ट्रिलियन टोकन को बर्न कर सकता है, एक ट्रिलियन टोकन की बर्निंग के लिए कितना यहाँ पर Shiba Inu चाहिए होगा। तो भाई मेरे अकॉर्डिंग Shiba Inu अपने एंटायर लाइफ में, चाहे वो बी टी सी एक करोड़ पे चला जाए, दस लाख पे चला जाए, पांच लाख पे चला जाए, एक रुपए नहीं जाएगा, मेरा मानना है। अब यहाँ पर प्राइस टारगेट क्या हो सकता है भाई, कोई दस पैसा लगा रहा है, कोई पच्चीस पैसा लगा रहा है, कोई बीस पैसा लगा रहा है, भाई उसके पीछे भी ठोस रीजन होने चाहिए कि भाई Shiba Inu क्या आपको लगता है कि वन ट्रिलियन का मार्केट कैप अचीव कर पाएगा। देखिए आज से पचास साल पहले की बात, मतलब पचास साल बाद की बात आप मत कीजिए कि पचास साल में ये करेगा, आने वाले पांच सात आठ सालों में ये चीजें क्या पॉसिबल है कि Shiba Inu एक ट्रिलियन डॉलर का मार्केट कैप को अचीव कर पाएगा। यहाँ पर क्रिप्टो मार्केट अगर मैं बात करूं हंड्रेड ट्रिलियन डॉलर का हो पाएगा। तो इन सब चीजों को समझिए, उसके बाद आप डिसीजन लीजिए कि एक रुपए, दस रुपए या फिर एक पैसा। तो सबसे पहले अगर आप प्राइस टारगेट बनाना चाहते हो Shiba Inu का, तो सबसे पहले टेन एक्स, then आप उसके ऊपर बढ़ना चाहते हो तो एक पैसे का बना लेना, पांच पैसे का बना लेना। तो इस तरीके से अगर आप टारगेट बनाते जाओगे तो आपको ईजीएस्ट होगा। मैं तो भाई अभी अगर Shiba Inu पे इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ एक हजार, तो मैं उसको तो दस एक्स पे सबसे पहले मैं उसमें से लगभग फिफ्टी परसेंट टोकन को निकाल दूंगा, फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट टोकन। Then आगे की बात करेंगे। अब यहाँ पर जैसे कि मैं बात कर रहा था कि babydoge coin को लेके मेरा मानना क्या है, मैं क्या सोचता हूँ भाई, मेरे according babydoge coin one of the worst coin है। क्या रीजन क्या है, देखिए नो डाउट काफी बढ़िया उसके पीछे जो अगर मैं बात करूं जो लोग हैं, मतलब ये कह सकते हैं कि लोग इन the sense develop नहीं, जो उसकी कम्युनिटी है काफी बड़ी कम्युनिटी है, लोग उसको सर्च करते हैं, बाय करते हैं, पसंद करते हैं। क्या रीजन है तो भाई नहीं, babydoge coin करोड़पति बनाएगा। बनाएगा कैसे भाई, उन चीजों को समझिए। babydoge coin इतना ट्रिलियंस में ट्रिलियंस में सॉरी क्वाड्रिलियंस में है उसका सप्लाई। आप क्वाड्रिलियंस का सप्लाई समझ रहे हो ना, एक एक कॉइन का पैसा अगर एक पैसा जाएगा तो कितना मार्केट कैप होना चाहिए। तो ये चीजें पॉसिबल है नहीं यार। करंट टाइम में जो babydoge coin की जो डेवलपमेंट जो हुई है, जितना हुई है, उससे आने वाले दिनों पे इतना पॉसिबिलिटीज है नहीं कि ये बर्निंग कर जाए सब टोकन को। तो भाई आपका इन्वेस्टमेंट है, बनाना चाहते हो तो मैं तो कहता हूं भाई आपका जो अभी करंट टाइम में इन्वेस्ट है, देखिए मार्केट कैप लो है, मतलब babydoge coin का मार्केट कैप लो है, तो इन फ्यूचर आ सकता है कुछ मार्केट कैप, तो उसके अकॉर्डिंग पांच से सात एक्स का babydoge coin से रिटर्न की उम्मीद रखिए, उसके बाद की आगे आप उम्मीद रख सकते हो, ठीक है। अब bitgert ब्राइस का मेरा क्या मानना है, तो भाई bitgert ब्राइस को एक टाइम में बहुत ही बढ़िया कॉइन मान रहा था, बट पिछले छह महीने से जो डेवलपर कर रहे हैं this is not good. अगर मैं बात करूं, मुझे एक टाइम काफी उम्मीदें थी bitgert ब्राइस से कि कुछ अच्छा करेगा, एंड उम्मीदें क्यों थी भाई, उसके पीछे जब उस टाइम अच्छी खासी डेवलपमेंट एंड जो कुछ चीजें चल रही थी वो सही में कुछ अच्छी थी। बट करंट देखिए समय के साथ लोगों का जज्बात, लोगों का सेंटीमेंट, लोगों का मूवमेंट बदलता है। तो सेम थिंग डेवलपमेंट के पीछे जो टीम है वो भी समय के साथ अपने स्ट्रेटेजीज बदल रहे हैं एंड अपना सोच बदल रहे हैं। तो भाई उनका विजन अभी समझ में नहीं आ रहा है कि एक्चुअली में चल क्या रहा है। तो इसीलिए bitgert प्राइस का अपडेट मैं अभी अभी रेगुलर करता हूं, बट करंट टाइम में जो मेरा एक्सपेक्टेशन था वो काफी अच्छा था, हाई लेवल का था, बट फिलहाल के कंडीशन में bitgert प्राइस से भी मेरा जो है वो हट गया है। क्यों? तो जैसे कि मैंने बताया कि डेवलपमेंट टीम अभी ठीक से ये भाई कुछ कर नहीं रहे, मैनिपुलेशन चल रहा है मुझे लग रहा है bitgert प्राइस पे। अब क्लासिक luna coin को लेके क्या चल रहा है, मैं क्या सोच रहा हूँ भाई, क्लासिक luna coin के ऊपर मैंने ढेर सारे वीडियोस बनाए थे एंड काफी सारे वीडियोस अपने देखे। उस टाइम मोमेंट क्या था क्लासिक luna coin का, एक बुल फेज था, बुल मोमेंट था, बट अल्टीमेटली क्या हुआ, उसके पीछे जो डेवलपमेंट टीम आ गए, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, हम वो करेंगे, हम वो करेंगे। अब आपको मैं एक काम सौंपूंगा भाई, आप घर से निकलो, बाजार जाओ, एक मुझे एक मतलब ये सामान लेके आओ, आप आ जाओगे।
मैं आपको बोलूंगा आप घर से निकलो, बाहर जाओ, बाजार जाओ, बाजार से आप मंडी जाओ, मंडी से आप सब्जी मंडी जाओ, सब्जी मंडी से आप मॉल जाओ, मॉल से कपड़ा दुकान जाओ, कपड़ा दुकान से टेलर के पास जाओ, फिर वहां से मतलब गुपचुप वाले ठेले भाई वाले भैया के पास जाओ, चाय वाले के पास जाओ, उसके बाद वहां पर जाओ, इतना काम दूंगा तो आप कोई भी काम को ठीक से कर नहीं सकते। सेम थिंग यहाँ पर जैसे कि मैं बात कर रहा था कि क्लासिक लूना में होने लगा है भाई। हर एक नया दिन कोई नया डेवलपर जुड़ जाता है, कोई नया वैलिडेटर जुड़ जाता है, कोई नया यहाँ पर प्रपोजल डाल देता है, कुछ नया इंप्लीमेंट करना चालू कर देते हैं। तो भाई अभी क्लासिक luna coin का माहौल ठीक नहीं लग रहा है एंड ऊपर से जो कुछ चल रहा है वो भी मुझे खास यहाँ पर उसमें और डेवलपमेंट नहीं दिख रही है। अब क्या इससे निकल जाए? अब देखिए जितने सारे कॉइन्स के बारे में बताया कि इनमें से निकल जाओगे तो भाई आप ही का लॉस है। ऑलरेडी आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो दस गुना लॉस होके है, मतलब नाइन्टी एटी परसेंट तो यहाँ पर लॉस होके है। अब निकलोगे तो कुछ फायदा नहीं होगा। अब होल्डिंग करना है क्योंकि बुल मार्केट की उम्मीद की जा रही है कि नहीं बहुत जल्द एक बुल मार्केट आएगी, तो भाई होल्डिंग यहाँ पर बनाना पड़ेगा कुछ कुछ टोकन में। तो ये जो पुराने टोकन है वो ऑलरेडी होल्डिंग में पड़े रहने दीजिए एंड जो नए टोकन है, नए टोकन पे आप इन्वेस्टमेंट थोड़ी बहुत बनाते जाइए। एंड जैसे कि काफी सारे तगड़े प्रोजेक्ट बिल्ड हो रहे हैं, जैसे कि मैंने काफी सारे वीडियोस में बताया कि आप बोन को बाय कर सकते हो, ए आर बी टोकन को बाय कर सकते हो, अरखम टोकन को बाय कर सकते हो, अभी पेपे कॉइन की भी थोड़ी बहुत बाइंग कर सकते हो, shiba inu की भी बाइंग बना सकते हो। नो डाउट यहाँ पर current market situation B T C thirty five thousand तक आ गया है, थर्टी सिक्स जाएगा, थर्टी सेवन जाएगा, थर्टी एट जाएगा, बट एक करेक्शन तो होना चाहिए। मार्केट का रूल है जब इतना ऊपर आ जाता है तो करेक्शन थोड़ी बहुत होनी चाहिए, करेक्शन नहीं हो रही तो सबसे ज्यादा टेंशन तो वही पर है। अगर एक बार करेक्शन हो गया और कॉइन अभी जो पूरा पंप लेके हैं वो उतना ऊपर चले गए हैं तो थोड़ी बहुत करेक्शन में आ गए तो हम लोग और कुछ यहाँ पर बाय कर पाएंगे। तो उसी चीज का मैं इंतजार कर रहा हूँ एंड मेरा स्ट्रेटेजी वही है कि एक बार करेक्शन आ गया तो मैं कुछ कुछ टोकन्स को अभी ग्रैब करना चालू करूंगा, क्योंकि अभी बहुत जल्द में भी यहाँ पर हमें एक बुल रन की उम्मीद एंड जो कि शुरुआत हमें देखने मिल सकती है ऑलरेडी, जिसका कुछ इंडिकेशन भी हम देख पा रहे हैं कि पूरी क्रिप्टो मार्केट में क्या कुछ चल रहा है। तो भाई जैसे कि मैंने बताया कि आज के वीडियो को यहीं पे क्लोज करते हैं। आज के वीडियो में मैंने आपको थोड़ी सी भी यहाँ पर क्रिप्टो मार्केट के ऊपर कुछ बताया नहीं, तो आपने इतना दूर वीडियो देखा है कि नहीं देखा I don't know. अगर देखा है तो भाई लाइक करते हुए जाना, नहीं देखा है तो भाई चलो समझ लूंगा कि नहीं लाइक नहीं आया तो भाई इसका मतलब वीडियो को इतना लंबा कोई खींचा नहीं है।